दोस्तों, आज जो सिखाने वाला हूं मैं आपको, वो आपकी अंग्रेजी में चार चांद लगाने वाला है। वैसे इस तरह की एक वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूं जिस पे मिलियंस व्यू हैं लगभग। वो है कि एक दिन में उसका जो थंबनेल होगा या टाइटल होगा कुछ इस तरह से होगा, एक दिन में इतनी English. आप वीडियो सेक्शन में या लाइव सेक्शन में जाएं, पॉपुलर अपलोड वाली वीडियो में आपको ये दिख जाएगा, वो आप देख लेंगे। आगे बढ़ते हैं। आज मैं आपको 10 ऐसे एडवांस स्ट्रक्चर सिखाने वाला हूं जो आप डेली लाइफ में बोलते हैं। अच्छा, ये हर कोई बोलता है ना कि देखते ही देखते, जैसे देखते ही देखते बारह बज गए, देखते ही दे, देखते सुबह हो गई, देखते ही देखते शाम हो गई, देखते ही देखते मीटिंग खत्म हो गई। ये सिर्फ एक स्ट्रक्चर नहीं है, इस तरह के ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर्स मैं आपको सिखाने वाला हूं। टोटल दस। जैसे काम नहीं चलेगा, सिर्फ सपने देखने से काम नहीं चलेगा, झूठ बोलने से काम नहीं चलेगा, या फिर मुझे क्या पड़ी है यार उसे मनाने की, मुझे क्या पड़ी है उससे बात करने की, या फिर आपको यह बोलना हो कोई लेना देना नहीं है। It means मुझे उससे कोई लेना देना नहीं, मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं है, मुझे इस मामले से कोई लेना देना नहीं है, या मानो या ना मानो, मानो या ना मानो वो बेकसूर है। या फिर देखते ही देखते, ये तो मैंने पहले ही बता दिया। या फिर मुझे समझ नहीं आ रहा सब मेरे ही पीछे क्यों पड़े रहते हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा तुम चाहते क्या हो, या फिर आज के बाद तुम मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाओगे, आज के बाद तुम्हें यहां आने की जरूरत नहीं है। या फिर आपको यह बोलना हो एक बात तो पक्की है, एक बात तो पक्की है कि वो मुझे धोखा नहीं दे सकता। अच्छा, बात बात पर, बात बात पर वो रोने लगती है, बात बात पर वो चिल्लाने लगता है, बात बात पर पिताजी गुस्सा करने लगते हैं। या फिर जब बारी आती है, यार जब अंग्रेजी बोलने की बारी आती है मैं अटक जाता हूं, जब टीवी देखने की बारी आती है लाइट चली जाती है। तो ये सेंटेंसेस अगर आपको अपनी डेली लाइफ में बोलने हैं तो ये वीडियो आपके लिए, शुरू से एंड तक देखें, एक एक मिनट लगेगा एक एक स्ट्रक्चर को सीखने में। लेकिन उससे पहले मेरा एक मैसेज आप लोगों को, अगर आपने इस वाले चैनल को विजिट नहीं किया तो विजिट करिए। एक मिनट में एक कॉन्सेप्ट सिखाया मैंने, ये पूरे शॉर्ट्स पे बेस्ड चैनल है, आप जाइए हर एक मिनट पे एक नई चीज आप सीखिए, हर रोज एक शॉर्ट्स अपलोड होता है इस पे। खैर, हम आगे बढ़ते हैं, पहले स्ट्रक्चर की तरफ आते हैं। आप ये बोलते हैं ना काम नहीं चलेगा, it means कि अंग्रेजी में जब बोलना हो तो सबसे पहले हम ओनली लगाते हैं और we four लगाते हैं। काम नहीं चलेगा नहीं, इसमें एक चीज और आप जोड़ सकते हैं, सिर्फ काम नहीं चलेगा। जैसे सिर्फ झूठ बोलने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ बहाना बनाने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ मुबारकबाद देने से काम नहीं चलेगा। तो English में बोलेंगे ओनली we four. क्या? ओनली we four. जैसे सिर्फ आपको English सिर्फ इसकी बनानी है, जैसे सिर्फ झूठ बोलने से तो ओनली टेलिंग अ लाई, काम नहीं चलेगा, इसके English तो पहले से है won't work, won't work, won't work. Comment section में आप टाइप करिए वॉन्ट वर्क। सिर्फ झूठ बोलने से ये मैं सिखा देता हूं, सिर्फ झूठ बोलने से इसकी English है only telling a lie, only telling a lie won't work.
सिर्फ सोचने से काम नहीं चलेगा, ओनली थिंकिंग वोंट वर्क। सिर्फ शिकायत करने से काम नहीं चलेगा, ओनली कंप्लेनिंग वोंट वर्क। अब मैं आपको देता हूं, सिर्फ सपने देखने से काम नहीं चलेगा। कमेंट सेक्शन में आप टाइप करें इसकी English क्या होगी। आगे बढ़ते हैं, मुझे क्या पड़ी है, मुझे क्या पड़ा पड़ी है, मुझे क्या पड़ी है, इसको बोलते हैं I am not fond of. It means मुझे कोई शौक नहीं उससे बात करने का, या मुझे उससे बात करने की क्या पड़ी है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं I am not fond of. देखो ये इस तरह के स्ट्रक्चर्स है ना, जब आपको English बता दी जाएगी तो आपको लगेगा अरे यार हमको तो आ ही रहा था, या फिर इसकी English यही तो होगी, लेकिन बता देने के बाद पहले से समझ में नहीं आ रहा आपको कि उसकी English क्या होगी। एग्जैक्टली यही मेरे साथ भी शुरू शुरू में होता था। मुझे क्या पड़ी है, I am not fond of. इसके बाद ऑफ जब भी आएगा ना यहाँ पे फॉन्ड ऑफ, फॉन्ड ऑफ, इसके बाद वर्ब का हम चौथा फॉर्म लगाएंगे। मुझे क्या पड़ी है, I am not fond of. मुझे क्या पड़ी है, I am not fond of. मुझे क्या पड़ी है, I am not fond of. मुझे क्या पड़ी है, I am not fond of. ये तो हो गया। अब आगे सेंटेंस है उससे बात करने की, तो वर्ब कौन है, बात करना, तो टॉकिंग टू हर। अगर ये कोई लड़का होता तो talking to him, I am not fond of talking to him, या I am not fond of talking to her. अगला है मुझे क्या पड़ी है उसकी बातें सुनने की, I am not fond of listening to him. मुझे क्या पड़ी है वहां जाने की, I am not fond of going there. और एक सेंटेंस आपके लिए, मुझे क्या पड़ी है सोनम को मनाने की। आगे चलते हैं, अगले स्ट्रक्चर की तरफ आते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि बकरीद के अवसर पर पांच दिनों के लिए पंद्रह से बीस जून तक के लिए एक ऑफर आ गया है। अब अगर आप प्लैटिनम स्पीकिंग कोर्स से जुड़ते हैं, जो लाइव कोर्स है जिसमें वन ऑन वन सेशन भी मिलता है, तो फीस 999 नहीं बल्कि सिर्फ 899 लगेगी। और अगर आप डायमंड स्पीकिंग कोर्स से जुड़ते हैं जो ओनली रिकॉर्डेड कोर्स है, तो आपको 499 नहीं बल्कि 399 पे करना है। कोई प्रॉब्लम हो तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये नंबर नीचे यहां पे टाइप किया हुआ है बट वो हिडन है, चलो यहां पे सॉफ्टवेयर से ये नंबर है, आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट पे नहीं कर पाए तो यूपीआई और क्यूआर के जरिए भी पेमेंट कर सकते हैं, कॉल व्हाट्सएप के जरिए कांटेक्ट कर सकते हैं, ऐप में चैट सेक्शन है, आप वहां भी बात कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कोई लेना देना नहीं है। जैसे मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं, मुझे इस विवाद से कोई लेना देना नहीं है, मुझे उसकी राय से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब इसको English में कोई लेना देना नहीं को बोलते हैं nothing to do with, nothing to do with. Comment section में आप टाइप करिए नथिंग टू do with, मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, हैज और हैव डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। अगर सब में यहां पे मुझे है इसलिए सब में I have आया है, I have सब में आया है, सब में I have आया है क्योंकि यहां पर मैं है। अगर होता उसे सोहन से कोई लेना देना नहीं है, तब फिर ही हो जाता। He has nothing to do with Sohan. चलिए, मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with तुमसे, यू. मुझे इस विवाद से, तो I have nothing to do with this dispute. ये जो दिस डिस्प्यूट है ना, ये ये इसको ब्लैक कलर में होना चाहिए था, तो ब्लैक कलर में होना चाहिए था, ये एक मिस्टेक हो गई है, दिस डिस्प्यूट जी, यहां पर होगा हिज ओपिनियन, ये भी ब्लैक से होगा। खैर इसका पीडीएफ आपको ऐप पे मिल जाता है, वहां पे करेक्शन रहेगा इसमें। चलो, मुझे इस विवाद से कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with this dispute. Dispute कहते हैं विवाद को। मुझे उसकी राय से कोई लेना देना नहीं, I have nothing to do with his opinion. Opinion कहते हैं हम राय को। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो, अच्छा हाँ, यहाँ पे एक सेंटेंस आपके लिए, मुझे तुम्हारी समस्या से कोई लेना देना नहीं है, ये आपको बनाना है। सबके बाद एक सेंटेंस मैं आपको बोलने बनाने के लिए बोलूंगा, हर एक स्ट्रक्चर के बाद। मानो या ना मानो, मानो या ना मानो को इंग्लिश में बोलते हैं believe it or not. Believe it or not के बाद आपका जो सेंटेंस है आप एज इट इज लिख दीजिए। जैसे मानो या ना मानो वो बेकसूर है, तो मानो या ना मानो आपने बोला believe it or not, believe it or not, believe it or not, वो बेकसूर है, ही इज इनोसेंट. मेरे पास पैसे नहीं है, आई हैव नो मनी. यहां बारिश हो रही है, इट्स रेनिंग हेयर, ये हो गया। अब एक सेंटेंस आपके लिए, मानो या ना मानो मैं अंग्रेजी बोल सकता हूं। आगे बढ़ते हैं, देखते ही देखते, देखते ही देखते को बोलते in no time. It means कि बिल्कुल वक्त ही नहीं लगा। जैसे देखते ही देखते बारह बज गए, तो बारह बज गए, it's twelve o'clock in no time. देखते ही देखते मीटिंग खत्म हो गई, it's sorry the meeting ended in no time. Meeting खत्म हो गई, the meeting ended in no time. देखते देखते ही देखते दिन बीत गए, the day passed in no time. एक सेंटेंस आपके लिए, और वो ये है कि देखते ही देखते सुबह हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन। मुझे समझ नहीं आ रहा, मुझे समझ नहीं आ रहा, I fail to understand, I fail to understand. मुझे समझ नहीं आ रहा सब मेरे पीछे क्यों पड़े रहते हैं। I fail to understand why everyone keep following me. मुझे समझ नहीं आ रहा तुम चाहते क्या हो, तुम चाहते क्या हो। अच्छा हाँ, एक चीज का ख्याल रखेंगे, यहां डब्ल्यू एच फॉर्म के बाद हेल्पिंग वर्ब आपको नहीं देना है, यहां पर डब्ल्यू एच फॉर्म के बाद आपको सब्जेक्ट देना है। जैसे व्हाट यू वांट या what you wanted, what do you want, ये करेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। मुझे समझ नहीं आ रहा तुम चाहते क्या हो, I fail to understand what you want. मुझे समझ नहीं आ रहा तुम कर क्या रहे हो, I fail to understand what you are doing. मुझे समझ नहीं आ रहा तुम किसे ढूंढ रहे हो, I fail to understand who you are looking for. ऐसा नहीं कि who are you looking for. अब एक आपको बनाना है, मुझे समझ में नहीं आ रहा तुम दिन भर क्या करते रहते हो।
अगला, आज के बाद as of now it means अभी इस मोमेंट के बाद, आज के बाद तुम मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाओगे, तुम मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाओगे you won't show me your face as of now आज के बाद। आज के बाद तुम्हें यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है you need not to come here आज के बाद एज ऑफ़ नाउ आज के बाद तुम मुझे फ़ोन मत करना, तुम मुझे फ़ोन मत करना डोंट कॉल मी आज के बाद एज ऑफ़ नाउ आज के बाद तुम मेरे घर नहीं आओगे। चलो, ये आपको बनाना है। नेक्स्ट वन एक बात तो पक्की है। One thing is sure one thing is sure एक बात तो पक्की है। वन थिंग इज़ श्योर यार ये अचानक अनायास ही निकलता है ये सब। हमारी अपनी मदर लैंग्वेज है। जैसे अगर आपको ये बोलना हो, लातों के भूत भातों, लातों के भूत बातों से नहीं मानते तो हिंदी बोलने में आपको हैसल करना नहीं पड़ता। बट अंग्रेज़ी की बात आती है तो आप सोचने लगते हो, यार क्या बोलना है अब? क्यों? क्योंकि आपकी मादरी जबान वो है नहीं, इसलिए आपको दिक्कत होती है। तो ये जो ये ये जो ये जो फ्रेजेस छोटे छोटे हैं ना, ये डेली लाइफ में हिंदी में हम हर दिन बोलते हैं, अपनी मदर लैंग्वेज में हर दिन बोलते हैं, लेकिन जब English की बात आती है तो प्रॉब्लम होने लगती है। तो उसी उसी छोटे छोटे फ्रेज को हम सीखेंगे। ऐसे सैकड़ों फ्रेज मैं आपको सिखाऊँगा। आज दस सिखा रहा हूँ मैं। वीडियो लाइक करके शेयर ज़रूर करेंगे, अच्छी लगी अगर तो। एक बात तो पक्की है, वन थिंग इज़ श्योर, एक बात तो पक्की है, सोनम मुझे धोखा नहीं देगी। One thing is sure, Sonam won't cheat with me. Won't को हम will not will not भी कह सकते हैं। एक बात तो पक्की है, वो अपना वादा निभाएगा। One thing is sure, he will keep his promise, he will keep his promise. Keep promise का मतलब होता है वादा निभाना। एक बात तो पक्की है कि मैं अपने लक्ष्य को हासिल कर लूँगा। One thing is sure, I will achieve my goal, I will achieve my goal. एक बात तो पक्की है, वो इस साल मेडिकल में एडमिशन ले लेगी। ये आपको बनाना है। आगे चलिए, बात बात पर, on every single matter, on every single matter, इसको बोलते हैं बात बात पर। अब जो सेंटेंस है वो आप पहले बोल लीजिए, फिर आप बोलिए ऑन एवरी सिंगल मैटर। बात बात पर वो मुझसे झगड़ती रहती है, वो मुझसे झगड़ती रहती, कीप ऑन फाइटिंग क्या रहता है अगर ये सेंटेंस हो तो कीप ऑन या कीप्स ऑन होता है। तो वो मुझसे झगड़ती रहती, she keeps on fighting with me, बात बात पर ऑन एवरी सिंगल मैटर, बात बात पर वो रोने लगती है, she start weeping on every single matter. बात बात पर वो गुस्सा हो जाती है, गुस्सा होना get angry, she gets angry on every single matter. बात बात पर, बात बात पर मेरे पिताजी गुस्सा होने लगते हैं, ये आपको बनाना है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट वन है and this one is last. जब बारी आती है, when it comes to, when it comes to, इसके बाद वर्ब का, इसके बाद जो सेंटेंस है वो लगाएँगे, लेकिन अगर वर्ब हो, वर्ब अगर हो यहाँ पे तो वर्ब का चौथा फॉर्म आएगा। When it comes to speaking English, जब अंग्रेजी बोलने की बात आती है या जब अंग्रेजी बोलने की बारी आती है, जब कार चलाने की बारी आती है, जब या जब कार चलाने की बात आती है तो इसको बोलेंगे when it comes to driving a car.
जब अंग्रेजी बोलने की बात आती है तो मैं अटक जाता हूं। When it comes to speaking English I fumble या आई स्टक। जब टीवी देखने की बारी आती है लाइट चली जाती है। When it comes to watching TV, watching TV the light goes out. जब पढ़ने की बारी आती है वो रोने लगता है। When it comes to reading he starts crying या ही स्टार्ट्स वीपिंग। अब आपको बनाना है। जब बिल पे करने की बात आती है तो मेरा दोस्त सोचने लगता है। चलिए, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। और अगर आप चाहते हैं हमारे पेड कोर्स का हिस्सा होना, जहां ग्रुप क्लासेस होती हैं छोटे-छोटे ग्रुप्स में, और जहां वन ऑन वन सेशन भी मिलता है, जहां आपको चार महीने का रिकॉर्डेड सेशन भी मिलता है, जहां आपको दस फ्री किताबें भी मिलती हैं, इतनी सारी चीजें अगर आपको पानी है तो एक कोर्स में आना पड़ेगा जिसका नाम है प्लैटिनम स्पीकिंग कोर्स। हर दस पंद्रह दिन पे ये बैच स्टार्ट होता है। अगला बैच पच्चीस जून को शुरू है। और अब तो सोने पे सुहागा, icing on the cake, offer भी आया हुआ है कि प्लैटिनम से अगर आप जुड़ेंगे तो नौ सौ निन्यानवे की बजाय ये अभी एट नाइनटी नाइन में एडमिशन हो रहा है इसमें। और डायमंड जो कि ओनली रिकॉर्डेड कोर्स है, इसमें थ्री नाइनटी नाइन में एडमिशन हो रहा है अभी फोर नाइनटी नाइन की बजाय। कोई प्रॉब्लम हो तो आपके पास ये नंबर है, आप Lingow ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करिए और इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मुलाकात होती है आपसे अगली वीडियो में। ढेर सारा प्यार। Have a great and wonderful day. Keep sharing and learning.